स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो और बेल आइकन प्रेस करो। इससे नेक्स्ट लेक्चर आपके पास सबसे पहले जाएगा और शेयर करके अपने फ्रेंड्स को भी हेल्प कीजिए। चलिए फिर अभी इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। And welcome to the next session, and this is our fifth lecture. और in this lecture we are going to see some important modification tool, that is offset, trim, copy and mirror. Okay, हम लोग इस चारों कमांड्स को देखेंगे क्योंकि अभी जो भी हमारे प्रैक्टिस असाइनमेंट आने वाले हैं उसमें ये सारे टूल्स प्लस ये सारे टूल्स का इस्तेमाल किया जाएगा। इस वजह से मैं ये चार टूल्स अभी आपको बताने वाला हूं। और फिर हम क्या करेंगे, ड्राइंग्स को स्टार्ट करेंगे और ड्राइंग स्टार्ट करने के बाद हम आपको डायमेंशन सिखाएंगे उसी में कि कैसे आप किसी ड्राइंग में डायमेंशंस को अप्लाई कर सकते हो। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। ओके, तो सबसे पहले आप इस ऑफसेट को समझिए। ऑफसेट का शॉर्टकट होता है ओ इंटर। सबसे पहले आप ऑफसेट को समझ लीजिए। सपोज मैंने एक लाइन ले लिया है, मैंने लिया एक सर्कल, मैं एक लेता हूं polygon, sorry polyline, A for arc ले लेता हूं इस तरह से। एक चाहे तो रेक्टेंगल ले लो इस तरह से। मैंने देखिए यहाँ पे क्या है, लास्ट टाइम में मैंने फिलेट डाला था आ, इसलिए नहीं आ रहा है। तो आप यहाँ पे लीजिए, फिलेट को कीजिए ज़ीरो इंटर, और ये रहा हमारा छोटा सा रेक्टेंगल। अब ये चार इंटिटीज हैं, हम इसको इंटिटीज बोलते हैं, ठीक है। अभी देखिए मैं इन चारों में से ऑफसेट कमांड का इस्तेमाल करके आपको दिखाता हूं और ये कितना पावरफुल कमांड है ये आपको इस लेक्चर में पता चल जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको लेना है ऑफसेट। अब ऑफसेट करने के बाद देखिएगा सबसे पहला चीज बोल रहा है स्पेसिफाई ऑफसेट डिस्टेंस। सपोज मैंने लिया 10 का, एंटर किया। 10 डालने के बाद आपके सामने एक और मैसेज आता है, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट टू ऑफसेट। मैंने इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया और देखिए आपको जिस साइड में चाहिए उधर आपको बस क्लिक ही करना है। ऊपर चाहिए ऊपर ले लो, नीचे चाहिए नीचे ले लो, फिर से ऊपर चाहिए, फिर से ऊपर चाहिए, जस्ट सेलेक्ट कीजिए और क्लिक करते जाइए। ये हो गया एक तरीका। दूसरा तरीका क्या है, कंट्रोल जेड प्रेस करता हूं मैं, ऑफसेट लिया। ऑफसेट करने के बाद देखिए यहाँ पे हमारा थ्रू का ऑप्शन आ रहा है। थ्रू का मतलब क्या है, थ्रू लीजिए और बस आपको सेलेक्ट कीजिए, जितना मन करे आप लेते जाइए। सपोज आपको 15 चाहिए 15 ले लो, यहाँ से आपको 20 चाहिए 20 ले लो, यहाँ से आपको 5 चाहिए 5 ले लो, यहाँ से आपको तीस चाहिए तीस ले लो, यहाँ से आपको बारह चाहिए बारह ले लो। ये थ्रू होता है, यानी आपकी मर्जी के हिसाब से आप कभी भी कितने भी डाल सकते हो। ये हो गया दूसरा तरीका। तीसरा तरीका क्या है, ऑफसेट लीजिए। ऑफसेट में जाने के बाद ये हमारा इरेज होता है। इरेज लीजिए, इरेज में जाने के बाद देखिए यहाँ पूछ रहा है erase source object after offsetting, मतलब क्या है, जैसे ही आप इसको ऑफसेट करेंगे तो ये ऑब्जेक्ट हमारा डिलीट हो जाएगा। तो इसको अगर यस करेंगे तो देखिए कैसा होता है। मैं सपोज दस का ले लेता हूँ ऑफसेट डिस्टेंस और इसको सेलेक्ट कीजिए, नीचे वाला भी डिलीट होने वाला है, देख लीजिए पहला वाला हमारा डिलीट हो जाता है। ये देखो अभी ये सर्कल को लेंगे तो ये देखिए, देखो है ना, अंदर अंदर वाला रहेगा, बाहर वाला हट जाएगा और धीरे धीरे दस दस का छोटा छोटा होता चला जाएगा। तो ये हमारा क्या कर दिया, पहला वाला जो ऑब्जेक्ट था उसको डिलीट कर देता है। ठीक है, अगर ऐसे ही रहा तो आप बड़े परेशान हो जाएँगे। फिर आप क्या कर सकते हैं, ऑफसेट लीजिए, इरेज में जाइए, इरेज में जाने के बाद आपको नो कर देना है, तो फिर नॉर्मल जैसा हम लोग काम कर सकते हैं आराम से। आप एक दो तीन चार जितना लेंगे, सोर्स ऑब्जेक्ट भी रहेगा और ऑफसेट किया हुआ ऑब्जेक्ट भी आपके सामने रहेगा। आई बात समझ में? तो ये होता है इसके कुछ टेक्निक्स। अब कुछ और चीजें देख लेते हैं। सपोज मैंने ऑफसेट लिया, ऑफसेट करने के बाद लेयर आता है, तो लेयर का काम हम लोग अभी बाद में देखने वाले हैं। ठीक है, तो ऑफसेट लेने के बाद सपोज कर लीजिए मैंने 20 एम एम का डिस्टेंस डाल दिया है और मैंने इसको सेलेक्ट किया। अब देखिए सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने यहाँ पर तीन ऑप्शंस आते हैं, एक तो है एग्जिट, एक तो है मल्टीपल, एक तो है अंडू। सबसे ज्यादा आप मल्टीपल का इस्तेमाल करते हो। एग्जिट मतलब बाहर आ जाएँगे, अंडू मतलब पीछे चले जाएँगे और मल्टीपल मतलब देखिए क्या होता है। मल्टीपल पे सेलेक्ट कीजिए, अब देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। इसका फायदा ये हो गया कि हम बार बार सेलेक्ट करने से बच गए। नॉर्मली क्या करते हैं, यहाँ से ऑफसेट लीजिए, बीस लीजिए, सेलेक्ट करो, फिर क्लिक करो, फिर से सेलेक्ट करो, फिर से क्लिक करो, फिर से सेलेक्ट करो, फिर से क्लिक करो। लेकिन जैसे ही आप सेलेक्ट करते हो यहाँ से मल्टीपल ले लिया तो आपको ये देखिए बस क्लिक करना है, सेलेक्ट करने का टाइम बच गया, मेहनत बच गई। आई बात समझ में? यहाँ से भी आप ले लेते हो, ये देख लो आराम से आप सिर्फ सेलेक्ट करते जाइए और क्लिक करते जाइए। इससे होता यह है आपका समय बचता है। आई बात समझ में? तो इस तरह से आप ले सकते हो। दैट्स ऑल. ठीक, इतना ही काम है ऑफसेट में। अब देखिए ऑफसेट में और क्या है भाई, तो यहाँ से लेयर का हम बाद में बताएँगे। और जैसे कि मैंने यहाँ पे दस का ले लिया, इंटर किया, इंटर करने के बाद देखिए यहाँ से अंडू है, बस एग्जिट कर सकते हो आप, यहाँ से एग्जिट कर दो, है ना, बात खत्म, कमांड से ही बाहर आ गए आप। ठीक है, तो इतना ही सीख लेंगे, हमारा काम काफी हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा। ठीक है, सेलेक्ट करके आप इसको डिलीट कर सकते हो अपने कीबोर्ड से, एंड दैट्स ऑल। अभी जरा सा और देख लेते हैं, ऑफसेट हो गया। अब ट्रिम के बारे में जान लेते हैं, ट्रिम क्या करता है और एक्सटेंड दोनों को ही दिखा देता हूं मैं, ट्रिम और एक्सटेंड दोनों को दिखा देता हूं। तो यहां पर देखिए ट्रिम का मतलब क्या होता है। सपोज कर लेते हैं कि हमने बहुत सारे लाइन लिए, ऐसा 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 ऐसा, फिर यहां से ऐसा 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 और ऐसा। ट्रिम का मतलब समझ लीजिए कि जहां पर भी इंटरसेक्टेड रहेगा वहां से वो मटेरियल को, मतलब एंटिटी को ट्रिम कर देता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको ट्रिम लेना है और इंटर करना है। अब देखिए यहाँ से मैंने इसको हटाया, इसको हटाया, इसको हटाया और इसको हटाया। फिर आप ऐसे करके भी हटा सकते हो, फिर आप ऐसे करके भी हटा सकते हो, फिर आप ऐसे करके भी हटा सकते हो। लेकिन आप चाहेंगे कि अरे भैया एक लाइन है और आप इसको ट्रिम करना चाहते हैं, तो ट्रिम इसका मतलब थोड़ी है। आप कहाँ से ट्रिम करना चाहते हैं, कहाँ से ट्रिम करना चाहते हैं। सपोज यहाँ से ट्रिम करना चाहते हैं, मैं इस लाइन के इधर वाले पोर्शन को ट्रिम करना चाहता हूँ, तब आप काम कर सकते हैं। ये लो ट्रिम और इंटर, आप इसको हटा दीजिए। अब ये आप ट्रिम नहीं कर सकते, बराबर ना। आप यहां से ऊपर या तो नीचे दोनों में से किसी को कर सकते हो। You can see here. आए बात समझ में? तो एक लिमिट देना पड़ता है बाबा कहां से आप ट्रिम करना चाहते हो। चलिए ये हो गया हमारा। और देख लेते हैं जरा सा क्या है इसमें। सो सपोज कर लीजिए कि जैसे कि मैंने ट्रिम लिया और इंटर किया, तो देखो मैंने इस लाइन के ऊपर मुझे ये सब हटाना है, तो एक हो गया, ये दो हो गया, और फिर इंटर करने के बाद इसको सेलेक्ट करके तो आप ट्रिम नहीं कर सकते, टी इसको तो आप ट्रिम नहीं कर सकते ना, क्योंकि इंडिविजुअल लाइन है, तो आपको ये डिलीट ही करना पड़ेगा। ये कितने बार हमें तीन चार स्टेप लेने पड़े, लेकिन अभी मैं एक और मैजिक बताता हूं इसमें। एक झटके में आप इस लाइन के ऊपर के सब हटा सकते हो। तो देख लीजिए मैंने ट्रिम लिया, ट्रिम लेने के बाद आपको सबसे पहले क्या काम करना है, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट। यहां से आपको इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको इंटर करना है, और इंटर करने के बाद देखो ये एक झटके में हमारा पूरा इस लाइन के ऊपर गायब हो गया। एक बार और देख लेते हैं। मैंने लिया ट्रिम, इस लाइन को सेलेक्ट कीजिए, इंटर कीजिए, और इधर भी अगर आप सेलेक्ट कर देते हो तो भी इस लाइन के ऊपर मेरा सब कुछ ट्रिम हो चुका है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर आप ऐसे देख लेते हैं, सपोज मैंने ट्रिम लिया, इस लाइन को सेलेक्ट किया, इंटर किया और जाके इन चारों लाइन को सेलेक्ट कर देता हूँ, तो इस लाइन की जो भी इधर है वो सब के सब हट जाएगा। आप इधर नहीं कर सकते ट्रिम, you know, ठीक है, क्योंकि इधर तो हमारा कोई लिमिट ही नहीं ना। हाँ, अगर आप चाहें तो मैं इस लाइन को सेलेक्ट करता हूँ, ये लिया ट्रिम, इस लाइन को सेलेक्ट किया, इंटर किया, फिर इसको अगर मैं सेलेक्ट करूंगा तो आराम से ये हट जाएगा।
आई बात समझ में? तो ये हम लोग अभी ट्यूटोरियल जब करेंगे तो उसमें हम लोगों को पता चलेगा, ठीक है। आप इसको अंडू कर सकते हैं। अच्छा, एक और चीज है, आप देखिएगा ट्रिम करने के बाद देखिए अगर मैं इसका शॉर्टकट क्या है, T R double enter, T R double enter कर दीजिएगा तो भी आप आसानी से ट्रिम कर सकते हो। You can see here, दिख रहा है ना, ये सब आप आराम से कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। अभी इंडिविजुअल्स को आप ट्रिम नहीं कर सकते, ये सब कुछ भी ट्रिम नहीं हो सकता, देख लीजिए, क्योंकि ये इंडिविजुअल लाइंस हैं, ठीक है। ये हो गया हमारा। अब देखिए मैं एक चीज और बताना चाहता हूं, अगर मैंने टी आर डबल इंटर किया और अगर मैंने शिफ्ट को प्रेस किया तो क्या हो रहा है, एक्सटेंड हो रहा है। तो इसी तरह से मैं एक्सटेंड टूल लूंगा और शिफ्ट प्रेस करूंगा तो ट्रिम होता है। I hope trim हम लोगों को समझ में आ चुका है, ठीक है। आगे और भी जब जरूरत पड़ेगी हम इसके बारे में देखेंगे। अब जरा सा एक्सटेंड के बारे में देख लेते हैं। अंडू कर दिया मैंने, आ, ये सब मैं जरा नीचे की तरफ ले लेता हूँ, ऐसे नीचे कर दिया मैंने, मूव करके किया, वो आपको पता चल जाएगा। देखिए अभी मैं एक्सटेंड करने जा रहा हूँ, ये देख लो यहाँ से हमारा है एक्सटेंड, मैंने क्या किया, इंटर किया, इसको सेलेक्ट करो, फिर सेलेक्ट करो, फिर सेलेक्ट करो, फिर सेलेक्ट करो। देखिए आराम से एक्सटेंड हो रहा है, बट यहाँ तक जाने के लिए हमें चार बार सिलेक्शन करना पड़ा, ठीक है। तो अभी आप क्या कर सकते हैं, अंडू कर दीजिए। एक झटके में मैं इसको इन चारों वर्टिकल लाइंस को यहाँ तक लेके जा सकता हूँ। तो सबसे पहले आपको एक्सटेंड में जाना है, फाइनल देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ना सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, आप इस सेलेक्ट ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कीजिए और इंटर कीजिए, फिर आप यहाँ से चारों को सेलेक्ट कीजिए। तो एक झटके में ये चार नहीं, आप यहाँ पर हजार भी रखेंगे ना तो भी आप एक झटके में कर सकते हो। जैसे कि मैं क्या कर लेता हूँ वन, और इसको मैं क्या करता हूँ ऑफसेट, बहुत सारी ऑफसेट कर लेता हूँ। यहाँ से देख लीजिएगा, मैं इसको सेलेक्ट किया, ऑफसेट लिया, वन सेकेंड, पहले ऑफसेट ले लो, डिस्टेंस में तीस का ले लेता हूँ और यहाँ से इसको सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से मल्टीपल करता हूँ, ठीक है। One two three four five six, ये देख लो कितना आ रहा है हमारे पास, ये देखो। अब बताइए मुझे कि अगर मुझे एक एक करके सबको एक्सटेंड करना है भैया, यहाँ तक पहुंचने में तो कितना टाइम लग जाएगा, ठीक है। तो देख, देखते हैं, एक्सटेंड का शॉर्टकट होता है ई एक्स डबल इंटर, आप इसको सेलेक्ट कीजिए, इसको भी सेलेक्ट कीजिए। ये देखो एक हुआ, दो हुआ, तीन हुआ, चार हुआ, पाँच, छः, सात, आठ, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो इसमें हमें क्या करना है, सबसे पहले आप एक्सटेंड पे जाइए, आप इस लाइन को सेलेक्ट कीजिए और इंटर कीजिए और एक झटके में देखिए मेरा, I am sorry, इसको भी आप सेलेक्ट कर सकते हो, थोड़ा सा नीचे की तरफ ले लेता हूँ। ये देखो, ये देखो बिल्कुल फाइनल लाइन तक हमारा चला गया है। कितना वक्त बच गया हमारा। एक और तरीका है इसका, आपको क्या करना है, पहले इस लाइन को सेलेक्ट कर लेना है, डायरेक्ट एक्सटेंड में चले जाइए, तो आपको फिर क्या है इंटर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। यहाँ से आप डायरेक्टली चाहें बिना इंटर किए भी लेके जा सकते हो। क्या किया मैंने, तो पहले हमने डायरेक्ट इस लाइन को ही सेलेक्ट किया और एक्सटेंड में चला गया और देखिए यहाँ से मैं, ये देखो, ठीक है। और पहले अगर आप एक्सटेंड कमांड लेते हो तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा और फिर इंटर करना होगा, तभी जा करके हम किसी ऑब्जेक्ट को एक्सटेंड कर सकते हैं। तो I hope ये एक्सटेंड एंड ट्रिम हमारा समझ में आया होगा। ट्रिम का shortcut T R double enter, extend का shortcut E X double enter. आई बात समझ में? चलो मैं इसको डिलीट कर देता हूं। ये तो हो गया हमारा ट्रिम, एक्सटेंड और ऑफसेट। अब जरा सा मैं कॉपी को बता देना चाहता हूं। कॉपी में क्या है सो देखिएगा। सपोज मेरे पास एक रेक्टेंगल है, है ना, और मैं इसको कॉपी करना चाहता हूं। मैंने इसको सेलेक्ट किया, कॉपी लिया, या तो फिर आप क्या कर सकते हैं, कॉपी लीजिए फिर ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कीजिए, इंटर करना पड़ेगा फिर आपको, ठीक है। तो मैं ज़्यादातर आपको रिकमेंड करता हूं कि पहले जिस ऑब्जेक्ट को कॉपी करना चाहते हो उसको सेलेक्ट करो, फिर यहां से कॉपी कमांड पे लो और आपको बोलेगा स्पेसिफाई बेस पॉइंट, आप कहीं पर भी क्लिक कर सकते हैं और एक कॉपी, दो कॉपी, तीन कॉपी, चार कॉपी, फिर इस डायरेक्शन में पाँच, छः, सात, आठ। अगर ऑर्थो ऑफ रहेगा तो आप इधर भी जा सकते हो डायगोनली, आपकी मर्जी, जिधर मन करे उधर लीजिए। ये हमारा एक तरीके का कॉपी हो गया। कॉपी का शॉर्टकट होता है सी ओ और सी पी, दोनों में से कोई भी ले सकते हो। सी ओ फॉर कॉपी और सी पी मतलब भी कॉपी। देखो सी ओ प्रेस करेंगे तो भी आपका कॉपी टूल आ रहा है और सी पी प्रेस करेंगे तो भी आपका कॉपी टूल आ रहा है। दोनों का दोनों आपके लिए चलेगा। तो जरा सा मैं एक बार फिर से करके दिखा देता हूँ। सेलेक्ट किया, कॉपी टूल लिया, स्पेसिफाई बेस पॉइंट, कहीं पर भी क्लिक कर सकते हो, यहां पर करो या फिर इधर कर दो, one two three four. Otherwise आप फिक्स डिस्टेंस में कॉपी करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हो। मैं इसको डिलीट करता हूं, सपोज एक रेक्टेंगल लेता हूं, ये लिया रेक्टेंगल, यहाँ पर मैं लेता हूं पंद्रह टैब बीस का। ये देखिए बिल्कुल छोटा सा आ गया है, आप इसको ज़रा जूम कर लीजिए। मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, कॉपी, और यहाँ से उठाया, सपोज मैं लेता हूँ तीस, है ना, साठ, नब्बे, एक सौ बीस। तो आप डायरेक्शन सिर्फ स्पेसिफाई कीजिएगा और डिस्टेंस डालते जाइएगा तो आपका काम हो जाएगा। अभी ऊपर जाता हूं मैं, चलिए चालीस, अस्सी, एक सौ बीस, एक सौ साठ, ये यू कैन सी. अब ये डिस्टेंस कहां से कहां तक का होता है, तो मैं बता दूं आपको कि यहां से यहां तक होता है, यानी इसके एंड पॉइंट से लेकर के इसके एंड पॉइंट तक तीस बराबर ना, फिर देखिए साठ, फिर नब्बे, फिर एक सौ बीस, फिर यहां से मैंने लिया था चालीस, फिर अस्सी, फिर एक सौ बीस, फिर एक सौ साठ। आई बात समझ में? और इस तरह से हम एरे भी कर सकते हैं। देखिए कैसे करना है। सो अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करता हूं, यहां से मैंने कॉपी टूल लिया, बेस पॉइंट लिया और ये देखिए एरे भी आ चुका है। आप एरे को क्लिक कीजिए। अब एरे को क्लिक करने के बाद आपको बोल रहा है enter number of item, suppose मैं पांच ले लेता हूं। अब देखिए इनके बीच का डिस्टेंस कितना है, तो सपोज मैं तीस का ले लेता हूं। तो आप इस तरह से एक झटके में पांच आइटम्स बट कांस्टेंट डिस्टेंस में कॉपी कर सकते हो। फिर से आप इस डायरेक्शन में जाते हो, फिर से एरे ले लो। एरे में जाने के बाद आपको कितने चाहिए, छः चाहिए, और उनके बीच का डिस्टेंस सपोज आप पचास चाहते हो तो फिफ्टी डाल दो और इंटर कर दो। तो इस तरह से आप एक ही झटके में कांस्टेंट डिस्टेंस में, इक्वी डिस्टेंस में आप इसको एरे भी कर सकते हो। कॉपी का शॉर्टकट सी ओ भी है और सी पी भी है। ओके, तो ये हमारा हो गया कॉपी टूल। अब जरा सा चलते हैं मिरर टूल की तरफ। मिरर कमांड बेसिकली बेहद इंपॉर्टेंट है। मैं यहां से क्या कर लेता हूं, एक पॉली लाइन का इस्तेमाल करके कोई तो शेप बना लेता हूं, ठीक है। ये हमारा हो गया एक पॉली लाइन। मैंने इसको सेलेक्ट किया, यहां लेता हूं मिरर, और आप चाहे डिस्टेंस कुछ डाल सकते हैं। सपोज मैंने पचास का डिस्टेंस डाला और यहां से ये रहेगा मेरा मिरर लाइन, आप देख सकते हो, ठीक है। जैसे कि मैंने इसको सेलेक्ट किया, ये लिया मिरर, यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, देखिए, और यहाँ से इरेज सोर्स ऑब्जेक्ट का मैसेज आ रहा है। अगर आप येस करेंगे तो ये जो हमारा सोर्स ऑब्जेक्ट है वो इरेज हो जाएगा, अगर आप नो करेंगे तो दोनों रहेंगे, आप नो कर दीजिए। तो इस तरह से हमारा आ चुका है। फिर आप इसको सेलेक्ट कीजिए, फिर से मिरर लीजिए। अगर आप यहाँ से मिरर करना चाहते हैं तो ये लीजिए first point of mirror line, second point of mirror line, और यहाँ से नो कर दीजिए। इस तरह से देख लीजिए हमने किसको मिरर कर दिया है, ठीक है। फिर मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ से मिरर लिया, फिर मैं इस पॉइंट से इस पॉइंट तक मिरर लाइन दे देता हूँ और यहाँ से नो कर दिया, तो ये देख लो ये भी आ गया है। फिर मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, फिर से लेता हूँ मिरर, ये रहा मिरर लाइन यहाँ से यहाँ तक, और यहाँ से अगर मैं यस कर देता हूँ तो ये जो लिया है हमने वो डिलीट हो जाएगा, आप देख सकते हो यहाँ से। तो मैं अंडू कर देता हूँ, यहाँ से आप सेलेक्ट कीजिए, ये रहा मिरर और ये रहेगा first point of mirror line, second point of mirror line, और यहाँ से आपको नो कर देना है।
इस तरह से मैं मिरर कमांड यूज कर सकता हूँ। अभी याद रखिएगा, अगर मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से मिरर लेता हूँ, मिरर में जाने के बाद ये देखिए, अगर मैं यहाँ से ऑर्थो को ऑफ कर देता हूँ, ये देख लीजिए आराम से। देखा, अगर मैं एंगल ले लेता हूँ 45 डिग्री, जैसे कि मैंने टैब प्रेस किया ना, तो यहाँ पे कितने का आ रहा है, आप चाहें तो इधर से डाल सकते हो, जैसे कि यहाँ से कितना डिग्री में आएगा, ये यहाँ से ले लिया है, तो आप चाहें तो यहाँ से अगर 45 डिग्री डाल दें, इंटर कर देते हैं, ये देखिए 45 का मतलब दोनों साइड मिलके 90 हो जाएगा। थोड़ा सा मुझे गैप चाहिए था, इसको सेलेक्ट करता हूँ, मिरर ले लिया, इधर जाता हूँ मैं, ये देख लो, अगर मैं यहाँ से टैब प्रेस करता हूँ और यहाँ से 45 डिग्री डाल दिया, तो ये देख लो कितना आराम से ये 90 डिग्री में मिरर हो गया है। यहाँ से नो कर दीजिए, देख लो आराम से आया है। यानी मेरा कहने का मतलब ये था, अगर मैं यहाँ से जाता हूँ ऐसा और यहाँ से गया ऐसा, ठीक है, और देख लीजिए अगर मैं इधर से ले लेता हूँ, एक लाइन ले लेता हूँ मैं, ऑर्थो को ज़रा सा क्या कीजिए, ऑन कर दीजिए, मैं यहाँ से 90 प्लस कितना ये 45, 90, 135 ना, तो टैब प्रेस करके माइनस वन थर्टी फाइव में ले लेता हूँ, ये देख लीजिएगा। तो यहाँ से ये मिरर आ गया आराम से, देखो यहाँ से 45 है, यहाँ से 45 है, तो देख लो आराम से आ गया ना हमारा। तो आप इस तरीके का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हालांकि ये बहुत कम यूज़ होता है, बट आप जान लीजिए, ठीक है। तो मैं आपको क्या है, वो जो 45 डाल के मैंने बताया ना, उसका सिंपल फॉर्मूला यही था कि मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से मिरर लेता हूँ और मिरर लाइन ये दे देता हूँ, यहाँ से आप नो कर दीजिए, वही फंडा है, ठीक है। तो यहाँ से 45 डिग्री, यहाँ से 45 डिग्री, दोनों मिला के 90 डिग्री, यानी इसके और इसके मिरर में 90 डिग्री का ये होगा। और मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ एम आई, या तो फिर यहाँ से मिरर भी ले सकते हो, M I is the shortcut, इसको first point of mirror line, second point of mirror line, इसको मैंने नो कर दिया। अब ज़रा देखता हूँ मैं क्या होता है, इसको सेलेक्ट किया, फिर इसको सेलेक्ट किया और यहाँ से मैं मिरर ले लेता हूँ और ये रहेगा मेरा मिरर लाइन। देखिएगा यहाँ से पकड़ के क्लिक करो और यहाँ से नो कर दो, तो देख लो टोटल डिग्री ऐसा आ गया, ठीक है। और मैं इसको चाहूँ तो यहाँ से पकड़ के आप क्या कर सकते हो, जरा सा लेन देन कर सकते हो, ये रहा लेन देन, आप इसका लेंथ को बढ़ा सकते हो, ये देख लो। तो इस तरीके से भी कर सकते हैं, सीधा सीधा कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टली कर सकते हैं, वर्टिकली कर सकते हैं, डायगोनली कर सकते हैं, आपकी मर्जी। तो बस आज के लिए इतना ही रखेंगे और इस लेक्चर में हम इतना ही पढ़ेंगे। आगे जो सेशन होगा वो ट्यूटोरियल्स का होगा, ठीक है, ओके। किसी भी तरह से कोई दिक्कत आती है then feel free to ask.